वेरी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? हो अच्छे होंगे और अपनी स्टडी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे और अपने अपने घरों में सेफ होंगे। ओके बच्चों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे this is a Hindi subject. So take out your Hindi book and open page number fifty three. बच्चों, हम लोग राग के विभिन्न रूप में पदेन पढ़ रहे हैं। प्रीवियस वीडियो में पदेन के बारे में जान लिया था, आज इसके बारे में हम और जानेंगे। ओके बच्चों, तो आई होप सारे बच्चों ने अभी तक अपनी बुक निकाल ली होगी। ओके, तो यहाँ पर लिखा क्या है बच्चों, बोल बोल कर पढ़ो। आप मेरे साथ इसे बोल बोल कर पढ़ेंगे और समझेंगे। ओके, लिखा क्या है, प्रकाश प्रेरणा का भ्राता है। भ्राता मीन्स क्या होता है बच्चों, भाई। प्रकाश प्रेरणा का क्या है, भाई है। वह ग्राम में रहता है। कहाँ रहता है बच्चों, ग्राम। ग्राम मीन्स गांव। मोस्टली बच्चे गांव में रहते हैं, है ना। तो प्रकाश कहाँ रहता है, वह गांव में रहता है। एक बार प्रकाश भ्रमण के लिए निकला। प्रकाश एक बार किसके लिए निकला बच्चों, भ्रमण के लिए। भ्रमण मीन्स क्या होता है, घूमना। प्रकाश एक बार भ्रमण के लिए, घूमने के लिए निकला। प्रकाश सड़क पर था, तभी पीछे से ट्रक आ गया। प्रकाश जब सड़क पर घूम रहा था तभी उसके पीछे क्या आ गया बच्चों, ट्रक आ गया। ड्राइवर ने प्रकाश को देखते ही ट्रक रोका। ड्राइवर प्रकाश पर क्रोधित हुआ। ओके, प्रकाश जब बच्चों सड़क पर घूम रहा था तो ड्राइवर ने अपना ट्रक रोका और प्रकाश के ऊपर क्रोधित हुआ, गुस्सा हुआ, क्योंकि प्रकाश सड़क पर घूम रहा था, है ना। तो अगर वो सड़क पर घूमेगा बच्चों तो उसका एक्सीडेंट भी हो सकता है। छोटे बच्चों को सड़क पर नहीं घूमना चाहिए। प्रकाश ने सड़क पर भ्रमण ना करने का प्रण किया। तभी प्रकाश ने क्या किया कि वो अब सड़क पर कभी भी नहीं घूमेगा, इसलिए उसने क्या किया, प्रण किया। प्रण मीन्स क्या होता है बच्चों, प्रतिज्ञा। प्रकाश ने क्या प्रतिज्ञा किया कि वह कभी भी अब सड़क पर नहीं घूमेगा। ओके बच्चों, तो आप इसे रीड करेंगे। आइए देखते हैं एक्सरसाइज। बच्चों, एक्सरसाइज में आपने फर्स्ट और थर्ड वाला कंप्लीट कर लिया है। आज आपको कंप्लीट करना है पदेन लगाकर शब्द पूरे करो। बच्चों, यहाँ पर शब्द दिए हैं, यहाँ पर आपको पदेन लगाकर शब्द को पूरा करके इस बॉक्स में लिखना है। ओके, तो देखते हैं बच्चों, फर्स्ट क्या है आपका, प्राण। प्राण बनेगा पाड़ से, तो आप पदेन किस पे लगाएंगे, पा पर। सेकंड है बच्चों, क्या बनेगा आपका, फिक लिखा है ना, तो फिक पर आप पदेन किस पर लगाएंगे, का पर लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा ये, फिक्र। ओके, थर्ड आपका बच्चों क्या बनेगा, विक्रय। फोर्थ प्रचार। फिफ्थ क्या बनेगा बच्चों, प्रतिज्ञा। सिक्स शीघ्र।
सेवन उम्र एंड लास्ट क्या बनेगा बच्चों? व्रत। ओके बच्चों, आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, आपके लिए यहाँ करके दिया गया है, तो आप इसे यहाँ से देखकर कर सकते हैं या आप खुद से कर सकते हैं, क्योंकि आपने अभी तक इतना पढ़ लिया है कि आप इसे स्वयं कर सकते हैं। ओके, तो एक बार और इसे देखते हैं। प्राण, फिक्र, विक्रय, प्रचार। ओके बच्चों, नेक्स्ट है यहाँ पर प्रतिज्ञा। सिक्स है बच्चों शीघ्र, सेवन उम्र एंड लास्ट क्या है? व्रत। ओके बच्चों, आई होप आपको पदेन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप वर्ड को अच्छे से लिखना भी सीख चुके हैं और इसे पढ़ना भी सीख चुके होंगे। ओके बच्चों, और ये वर्क आपको बुक में करना है। Okay okay student, thank you.